सब्सक्राइब कीजिए संसार सागर यूटूब चैनल को और दबाएए इस बैल को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले ये बिल्कुल फ्री है अब आप 10 मिनिट में पैन कार्ट को बनवा सकते हैं वो भी घर पर बैट कर कैसे ये जाने के लिए आप मेरा ये वीडियो सुरू से लेकर लाश्ट तक देखते रहे हैं संसार सागर में आपका स्वागत है मैं हूँ देपक सबसे पहले हम कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेंगे जैसे कि मैंने यहाँ पर क्रॉम ब्राउजर को ओपन किया हुआ है यह उपर इसका एड्रस बार दिया गया है यहाँ पर हम टाइप करेंगे इफिलिंग इफिलिंग टाइप करने के बाद इंटर कर देंगे और जैसे ही इंटर करेंगे एक नया पेज ओपन हो जाता है यहाँ पर बहुत सारे ओप्शन दिखाई देते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है पैन कार्ट यहाँ पर माउस पॉइंटर को लाते हैं और क्लिक कर देते हैं जैसे ही क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन हो जाएगा यह इफिलिंग की वैपसाइड है यहाँ पर आप घर पर बैट कर दस मिनिट में पैन कार्ट को बनवा सकते हैं यह एक पेपरलेस प्रॉसेस है इसमें किसी भी प्रकार के पेपर की जरूरत नहीं होती है आप अपने आधार कार्ट के द्वारा पैन कार्ट को बनवाते हैं वो भी दस मिनिट में है आप इसकी वैल्यू फिजिकल पैन कार्ट के ही तरह होती है आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर का लिंक होना जरूवी है यहाँ पर दो बटन दिये गए है Get New Pen और दूसरा है Check Status Download Pen यहाँ पर आप आधार कार्ड को बनवा सकते हैं और उसके बार आपको एक नंबर दिया जाता है उस नंबर के द्वारा आप अपने Pen Card को चेक कर सकते हैं और Download कर सकते हैं यहाँ पर मैं Pen Card बनवाने की बात कर रहा हूं जो की आधार कार्ड के द्वारा बनाया जाता है तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं जैसे हम क्लिक करते हैं एक नया पेज उपिन हो जाता है यहाँ पर 5 स्टेप में आप बढ़ी आसानी से Pen Card को आधार कार्ड के द्वारा बना सकते हैं यहाँ सबसूपर दिया गया है आधार नंबर यहाँ पर आपको आधार नंबर लिखना होगा उसके बाद यह कैप्चा दिया गया है यहाँ पर हम कैप्चा को इंटर करेंगे और यहाँ पर हम चैक मार्क करेंगे यहाँ बताया क्या है कि आपके पास पहले से Pen Card नहीं होना चाहिए आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए क्योंकि उसकर OTP आता है और OTP को हमें फिल करना परता है आपके आधार कार्ड में Date of Birth होने चाहिए आप माइनर ना हो और आप इन सारी Terms and Conditions को Follow करते हो तो यहाँ पर चैक मार्क करने के बाद आप जैसे ही Generate आधार OTP पर क्लिक करते हैं आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP आता है और यह OTP उसी मोबाइल पर आता है जोकि आपकी आधार से लिंक होता है जब आप OTP को Fill करते हैं और Submit करते हैं तो आपके आधार कार्ड की Detail Open हो जाती है जिसमें आपका नाम होता है आपका date of birth होती है और उसमें फिर आपको submit करना पड़ता है करने के बाद एक नंबर जनरेट हो जाता है उस नंबर के द्वारा आप अपने pen card के status को चेक कर सकते हैं और download कर सकते हैं साथ में एक link होती है उस पर आप क्लिक करके अपने status को देख सकते हैं और pen card को download कर सकते हैं या फिर आप यहां बापिस जाते हैं और यहां पर दिया गया है check status या download pen यहां पर जब आप mouse pointer लाग कर क्लिक करते हैं तो तीन step में आप अपने pen card का status चेक कर सकते हैं और उसे download कर सकते हैं यहां पर आपको आधार number डालना होगा यहां पर capture code डालना होगा और फिर आप यहां submit करेंगे समिट करते ही आपके mobile number पर एक OTP आएगा जो की आपके आधार card से link होगा उस OTP को डालने के बाद आपको आपके pen card का status बता चल जाएगा और आप उसको बड़ी आसान से download कर सकते हैं यह बहुत ही आसाल है और बहुत ही जल्दी आप pen card कर लेती हैं आज का यह वीडियो कैसा लगा मैं आसा करता हूं कि आपको पसर दाया होगा यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे like कीजिए और share कीजिए जिससे की दूसरे भी बड़ी आसानी से pen card को बनवा सके हैं और आपने यदि मेरे चैनल को subscribe कर लिया है तो अई बात कर यदि आपने भी तक मेरे चैनल संसार सागर को subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर लीजिए क्योंकि मैं ऐसे ही investing video देकर आता हूँ जो आपके लिए उप्योगी हो सकती है हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ एक नई जानकारी के साथ तब तक कि लिए मुझे आग्यादीजे नमस्कार